सब्सक्राइब कीजिए यसरा सलूसन यूटूब चैनल को दबाई इस बेल आइकन को लेटेश टेकनोलोजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए और दोस्तों यह बिलकुल फ्री है हेलो नमस्ते मैं हूं मुकेस पाटिदार और मेरी यूटूब चैनल यसरा सलूसन में आपका श्वागत है दोस्तों आज के यूटूब के वीडियो में जानेंगे कि एच्डी कार्ट को केसे इंक्रिप्ट किया जाता है तो दोस्तों यदि हमारी Android डिवाइस लोश्ट हो जाती है तो अन आथोराइज परसन हमारी डिवाइस को एक्सेस नहीं कर पाएगा पींकोड होने के काएट हमारे83 Eachड कर्ड में रखा अजू इंपोर्टेन डेटा है उसको एचरट को एजएक्ट और करके उनका वह गलत स्थिमाल कर सकता है तो दोस्तो HD card को encrypt कैसे करते हैं, तो इसके लिए हमें setting में जाना होगा, setting में जाने के बाद आपको lock screen and security features में जाना है, तो इसमें हम सर्च करेंगे lock screen and security features, तो यह रहा lock screen and security features setting के अंदर, तो इस पर हम tape करेंगे, इस पर tape करने के बाद दोस्तो आपको नीचे जाना है, encrypt HD card का आपको option मिलेगा, तो यहां पर हमको tape करना है, यह रहा, encrypt HD card, तो इस पर हम tape कर दिया, इसके बाद कुछ instruction है, दे रखें आपको instruction को carefully read करना है, HD card को encrypt करने के पहले, यह हम से कह रहा है कि हम HD card को encrypt कर सकते हैं, बट जो encrypt की device, यानि कि जिस पर हमने डिवाइस पर encrypt की HD card, उसी पर हम HD card को read कर सकते हैं, इसके अलवा आपकी बेटरी है, फुल चार्ज होना चाहिए, या पावर प्लगीन होना चाहिए, और encryption के दोरान आप HD card का use नहीं कर पाएंगे, ठीके दोस्तों, अब इसके बाद encryption का, HD card का जो option है, इस पर हम टेप करेंगे, तो encryption की जो process है, वो चालू हो जाएगी, और कितना time लेती ही, आपके HD card की size के उपर depend करेंगे, इसके अलावा, HD card में जो data रखा है, उसके उपर depend करेंगी, तो दोस्तों, यह encryption की जो process चालू हो चुकी है, ठीके, यहां आप देख पा रहे हैं, तो मैं पहले ही बता चुका हूँ, यह जो time है, encryption का आपकी HD card और उसमें रखे data के उपर depend करती है, तो यहां हमें कुछ कुछ समय वेट करना पड़ सकता है, encryption के दोरान, तो दोस्तों, encrypt HD card एक secure feature है, इससे आप अपने HD card को log कर सकते है, digitally, तो यहां पर 99% हो चुकी है, encryption की process, तो यह कितना और समय ले रही है, 100% हो चुकी है, encrypted completed, तो यहां decrypt का option आगया, तो यह encryption 100% हो चुकी है, दोस्तों, आप notification में भी देख पा रहे हैं, तो दोस्तों, आप इसको encrypt किस इस्तिति में करते हैं, encrypt आपको आपको पता ही है, अब decrypt कब करना है हमें, तो दोस्तों, जब हम mobile को फार्मेट करने हैं, factory resetting करने हैं, उस हमें आपको फार्मेट करने के पहले, SD card को decrypt करना होगा, वन्ना आपकी खुद की device पर आप SD card को read नहीं कर पाएंगे, तो यहाँ decrypt के पहले भी आपको कुछ instruction दे रहे हैं, कि आपकी बेक्टी fully charge होना चीए, यहाँ decrypt के दोरान आप SD card का यूज़ नहीं कर पाएंगे, तो यहाँ decrypt, जो HD card का जो option है, यहाँ इस पर आप टेप कर सकते हैं, और यहाँ पर पूरी तरह से SD card को decrypt कर सकते हैं, mobile format करने के पहले, यह ध्यान रहें, ठीके, तो दोस्तों मैं आसा करता हूँ कि मेरे वीडियो आपको अच्छे लगे होंगे, और दोस्तों यदि आपको मेरे वीडियो अच्छा लगा, तो like and subscribe ज़रूर करें, और अपने दोस्तों के साथ share करना ना भूले, thank you for watching, once again, YesRash, solutions.